इनमें से कौन सा देश जो है वो भार, वो समाज का पालना है, वो पालना होता है ना जिसमें बच्चों को झुलाते हैं, बच्चा उसमें सोता है और उसको झुलाते हैं, तो वो, वो सभ्यता जहां, जहां पे मानवता खेली है, जहां पे ह्यूमन सिविलाइजेशन, ह्यूमैनिटी ने अपना बचपन जहां पे जन्म लिया, वो भारत है। पर एज पर दिस बुक बहुत आइडियल स्टेट जो है यहां पर भी हुए हैं, इंडिया में भी, लेकिन उसका जिक्र काफी हद तक यहां पर नहीं किया गया है, ठीक है। देखो पश्चिमी सभ्यता में ना हमेशा ये रहा है कि सोसाइटी में हमेशा झगड़ा होगा, तब तक ये झगड़ा नहीं रुक सकता जब तक हर किसी को समान अधिकार नहीं मिले। जिस दिन तुमने सोसाइटी में लड़के को, लड़की को, काले को, गोरे को, सबको इक्वल राइट्स दे दिए, इक्वल प्रिविलेजेस दे दिए, उस दिन कॉन्फ्लिक्ट खत्म हो जाएगा। नहीं, समाज में लड़ाई या संघर्ष या कॉन्फ्लिक्ट कब खत्म होगा? When society will sacrifice for one another, है ना, कि वो कहते हैं जब सोसाइटी जो है सैक्रिफाइस करेगी तभी समाज में ये सारी चीजें होगी, नहीं तो कहां से होगा। जैसे, अ, जटायु जो है, है ना, उसने अपने, अपने प्राण सैक्रिफाइस कर दिए माता सीता को बचाने के लिए, है ना। हनुमान जी ने भी काफी चीजें की है। देखो इन सब चीजों से मैं बताना क्या चाहता हूं कि कंपटीशन ऑफ सैक्रिफाइसेस वो इंडिया है, कि इंडिया में हमेशा बलिदान देने की प्रतियोगिता होती आई है कि कौन कितना बलिदान देगा, कौन कितना बलिदान नहीं देगा, है ना। ये चीज आपको याद रखना है, आपको ये सारी चीजें याद रखनी होती है। सो वेस्टर्न सिविलाइजेशन का हमेशा से यही मानना है कि the conflict is unavoidable as long as you do not give everybody same rights. सबको समान अधिकार मिल जाए तो क्या कॉन्फ्लिक्ट्स खत्म हो जाएंगे? नहीं, कॉन्फ्लिक्ट्स या लड़ाई समाज में तब खत्म होगी जब लोग सैक्रिफाइस करना सीखेंगे एक दूसरे के लिए, ठीक है। जब लोग एक दूसरे को अपनेपन से देखेंगे, जब अपनेपन से देखोगे तभी तो सैक्रिफाइस करोगे ना। जैसे हनुमान चालीसा में भी क्या लिखा है, रघुपति की नहीं बहुत बढ़ाई, तुम मम प्रिय भरत सम भाई। कि रघुपति जो है वो हनुमान जी की बहुत बड़ाई करते हैं, उनको अपने भाई के जैसा दर्जा दे देते हैं और वो उनके लिए सैक्रिफाइस करने के लिए भी तैयार है, तभी तो उनको अपना भाई मान रहे हैं, भाई के लिए सैक्रिफाइस नहीं होता है क्या? तो ये सारी चीजें जो है आपको पता होनी चाहिए।